Hello friends, I am Akash Kumar and welcome back to my YouTube channel agriculture knowledge track. So आज हम लोग vitamins के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे और अब मैं आपको एक इसी वीडियो में, छोटे से वीडियो में vitamins के बारे में संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश करूंगा। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या बायो या एग्रीकल्चर स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं तो आपको vitamins के बारे में जान लेना बहुत ही आवश्यक है। तो आज हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट विटामिन है हमारा विटामिन ए, जिसे रेटिनॉल भी कहते हैं। विटामिन ए जिसे रेटिनॉल भी कहते हैं, यह विटामिन जो है वसा में घुलनशील होता है और इसकी और इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो वृद्धि, प्रजनन तथा पाचन क्रिया को सामान्य बनाए रखने में भी महत्वपूर्ण योगदान देता है। इसके पर्याप्त मात्रा में उपयोग अगर ह्यूमन करता है तो इससे आंखें तेज होती हैं, तेजवान रहती हैं। आंतों व श्वसन के प्रणाली के विभिन्न अंग सुचारू रूप से कार्य करते हैं। इसकी कमी से त्वचा का सूखापन, रतौंधी या जिसे नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, आँखों में जलन, मुहासे, पेट में पथरी, बच्चों की बढ़वार का रुक जाना आदि विकार उत्पन्न हो जाते हैं। एंड विटामिन ए की प्राप्ति के लिए आपको हरी सब्जियों खाने जिनमें कैरोटीन नामक पदार्थ की प्राप्ति हो वो यूज़ करनी चाहिए। एंड जो शरीर के अंदर विटामिन ए में परिवर्तित हो जाते हैं, गाजर, टमाटर, मटर, शलजम, चुकंदर, सलाद, बंद गोभी, शकरकंदी, पालक, मेथी, हरी प्याज, हरी मिर्च आदि सब्जियों में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सो आपको ऐसी सब्जियों, विटामिन ए की प्राप्ति के लिए ऐसी सब्जियों का प्रयोग करना चाहिए जो इसमें कैरोटीन होता है, क्योंकि कैरोटीन बॉडी में पहुंचने के बाद विटामिन ए में चेंज हो जाता है। नेक्स्ट विटामिन है विटामिन बी वन, जिसे थायमीन भी कहते हैं। यह जल में घुलनशील विटामिन है। यह शरीर के संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है और कोएंजाइम का एक प्रमुख अंग होने के कारण कई जैव रासायनिक क्रियाओं में ये उपयोगी होता है। शरीर में इस विटामिन की कमी के कारण बेरी बेरी नामक रोग जो होता है वो विटामिन बी वन की कमी से हो जाता है। हृदय का बढ़ना, शक्ति की कमी, भूख का कम होना, वजन का कम होना, शरीर के ताप में गिरावट इत्यादि रोग विटामिन बी वन या जिसे थायमिन कहते हैं उसकी वजह से होते हैं। एंड विटामिन बी वन की कमी को आप पूरी करने के लिए आपको प्रचुर मात्रा में सलाद, मटर, टमाटर, प्याज, बंद गोभी, बैंगन, हरी मिर्च, गाजर, शकरकंदी आदि यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट विटामिन है बी टू या जिसे राइबोफ्लेविन भी कहते हैं। ये विटामिन बी टू है। यह जो है शरीर की वृद्धि, त्वचा की संरचना के लिए बहुत आवश्यक होता है। एंड इसके अभाव में भूख कम लगने लगती है, वज़न कम हो जाता है और नाक में सूजन आने लगती है, गला खट्टा हो जाता है इत्यादि बीमारियां पैदा होने लगती हैं। और विटामिन बी टू जिसे राइबोफ्लेविन कहते हैं, यह जल में घुलनशील होता है, ये इसका नेचर है।
और विटामिन बी टू की प्राप्ति के लिए आपको जो है पालक, मेथी, बथुआ, सेब, मटर, लौकी, गोभी आदि सब्जियों का यूज़ करना चाहिए। एंड बी कॉम्प्लेक्स के अन्य विटामिन भी सब्जियों से प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट विटामिन है विटामिन सी, या जिसे एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं। यह विटामिन जल में घुलनशील होता है। निरोग और स्वस्थ रहने के लिए इसका समुचित मात्रा में उपयोग नितांत आवश्यक है। इसके अलावा रक्त संचार और जोड़ों के दर्द को ठीक करने में भी यह महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। इसकी कमी के से निम्न रोग उत्पन्न हो जाते हैं, जैसे कि फर्स्ट है मसूड़ों में होने वाला स्कर्वी रोग, घाव देर से भरना, हृदय का बड़ा होना और हृदय की मांसपेशियों की हानि, जोड़ों का दर्द और गठिया का होना। और विटामिन सी को प्राप्त करने के लिए आपको ऐसी सब्जियों का यूज़ करना चाहिए जो खट्टी हो, एंड जैसे कि टमाटर है, पालक, सेम, पत्ता गोभी, मिर्च, बैंगन, लौकी, सलाद, मेथी, विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होता है। नेक्स्ट है विटामिन डी, जिसे रिकेट रोधी कहते हैं, रिकेट रोधी एंटी रिकेटिक विटामिन कहते हैं। इसकी नेचर जो है ये वसा में घुलनशील है एंड इसकी कमी से बच्चों में सूखा रोग जिसे रिकेट्स कहते हैं ये हो जाता है। हड्डियों की उचित रचना तथा दांतों की मजबूती के लिए विटामिन डी अनिवार्य होता है। यह कैल्शियम तथा फास्फोरस लवणों का उचित उपयोग करके हड्डियों के कैल्सीकरण में मदद करता है। हरी सब्जियां इस विटामिन का उत्तम स्रोत हैं। हरी सब्जियां इस विटामिन का उत्तम स्रोत हैं तथा इसे रिकट रोधी विटामिन की संज्ञा दी जाती है। नेक्स्ट विटामिन है विटामिन ई। इसे बंध्यता रोगी या एंटी स्टेरिलिटी विटामिन कहते हैं। विटामिन ई यह विटामिन जो है वसा में घुलनशील है, ये इसका नेचर है। यह विटामिन प्रजनन कार्य के लिए बहुत ही ज़रूरी है। भोजन में इसकी कमी होने के कारण प्रजनन क्षमता में कमी आ जाती है। यह प्रायः मटर, सलाद, प्याज, पात गोभी तथा कुछ अन्य सब्जियों से प्राप्त किया जा सकता है। और हमारा नेक्स्ट और लास्ट विटामिन है विटामिन के। तो विटामिन के की जो इम्पोर्टेंस होती है वो हमारे बॉडी में रक्त का थक्का जमने में, में ये हमारे में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है हमारी बॉडी में। और इसके प्राप्त स्रोत जो है वो है हरी पत्तेदार सब्जियाँ, बंद गोभी, पालक, मेथी आदि इसके अच्छे स्रोत हैं। और जिन जिगर, जिंजर और इसके नेचर जो है ये वसा में घुलनशील होता है। और इसकी कमी से जो है रक्त बहना या एनीमिया रोग हो जाता है, या व्यक्ति को कहीं पे चोट लग जाती है तो रक्त का थक्का नहीं जमता है। So thank you for watching video.